प्रदार मुंती नरेंद मोधी के उस संबोजन के साथ जो आज बज़ेट सत्र के आगास से पहले नोने दिया नोने एक अपील की यहाँ पर पक्षिनेताओं से कि वो एक अच्छे आच्रण का वहाँ पर परिचे दें क्योंकि ये बज़ेट सत्र देश के विकास में में सिर्फ भारत की आर्थिक प्रगती भारत में वैक्षिनेशन का अभियान भारत की अपनी खोजी हुई वैक्षिन पूरी दुनिया में एक विश्वास पैदा कर रही है इस बज़ेट सत्र के भी हम सांसदों की बात किते हैं हम सांसदों के चर्चा के मुद्दे खुले मन से की गई चर्चा पैश्विक प्रभाव का एक महत्वपून आउसर बन सकती है मैं आशा करता हूँ कि सभी आदर्णिय सांसद सभी राजनितिक दल खुले मन से पुत्तम चर्चा करके देश को प्रगती के रास्ते पर ले जाने में उसमें गती लाने में अवश्य मदद रूप होंगे हम पूरी प्रतिवद्धता के सार्थ इस बजेट सत्र को जितना ज्यादा फलदाई बनाएंगे आना वाला पुरा वर्ष हमें नई आर्थी गुंचाईयों पर ले जाने के लिए एक बहुत बड़ा आउसर बनेगा मुक्त चर्चा हो मननिय चर्चा हो मानविय समयदनाओं से भरी हुई चर्चा हो अच्छे मकसद से चर्चा हो सरकार आम लोगों को हिंदुस्तान के आम लोगों को गुम्रा करते हैं, सदन को गुम्रा करते हैं, खासका सूप्रीम कोड को भी गुम्रा करते हैं, यह नईती कपराद है, इसके खिलब तो प्रिविलेज मोशन लाना चाहिए, इसलिए लाए और स्पीकर से मैं यह दरखास कर की को पे सुप्रीम कोड में है सुप्रीज मोशन वो तो प्रसेस में जाएंगा तो देने तो हम देखेंगे अभी तो मुझे तो मुझे तो CM, आप हमारे आजाद ही छी ले रहा है और लोकों के जितने भी है और लिए अगा वी चीन ले दी इसके लिए तो हम पूरे लोग euu के पहले भी लड़ेहें अब भी उसके बारे में लड़े हैं अब भी उसके पारे में लड़ें वो शुद्ध रूफ से जिस तरह से फुकीवी बंदू को छुटे हुए कार्तूसों से मिस्फायर करने का प्राकरम करना है जिस मुद्दे पर बार बार संसस से ले करके और सडक तक चीजें इस पश्ट हो चुकी है अब फिर से वही पेगेसस के पिटे हुए मुद्दे को ले करके और अपना पॉलिटिकल प्राकरम दिखाने की कोशिश कर रहे है दिक्कत यह नहीं है दिक्कत यह है कि ये लोग ऐसे जासुसी के जेम्स बांड है जो रिटायर होने के बाद भी इनको जासुसी का भूत इनको जो है वो समय समय पर पर परिशान करता है अज यूपी से लेकर पंजाब तक हाई प्रोफाइल नामांकनों का दौर है कुछी देर में समाजबादी पार्टी के अध्यक्ष अखलेश यादव करहल सीट से नामांकन परचा भरने वाले हैं और समर्दकों के साथ उमेन पुरी इस वक्त पहुँच चुके हैं पंजाब के अगर बात कर लें वहाँ पर आज एक साथ कई दिगज नामांकन परचा दाखिल कर रहे हैं पंजाब के मुख्यमंती चन्नी भदोर से नामांकन करा रहे हैं आपको बता दे कि चन्नी इस बार दो सीटों से लड़ रहे हैं उनकी दूसरी सीट चमकौर साहिब है पंजाब के पूर मुख्यमंती कैप्टनमरिंदर सिंग भी आज पट्याला से अपना नामांकन भरने वाले हैं इस सब के बीच प्रकाश सिंग बादल ने लांबी से अपना नामांकन परचा भरा है कुछी देर में उनकी बेटे सुभी सिंग बादल भी अपना परचा दाखिल करने जा रहे हैं लोगों का प्यार उनके साथ बना रहेगा बरकरार रहेगा और ऐसे में देखना ये दर्चक्त होगा कि आज जब वो नामांकन दाखिल करने पहुचते हैं तो कितना लंबा चोड़ा हुजूम उनके साथ होता है इससे पहले भी जितनी बार अकलेश यादा से सवाल किये गए कि वो कहां से चुनाव लड़ रहे हैं कई बार उन्होंने साफ नहीं किया लेकिन आखिल कार अब आज के दिन करहल से नामंकन दाखिल करेंगे कितनी देर है अब नामंकन प्रक्रिया में कहां तक पहुँचे अखिलेश देखिए वो करहल से होते वे बस मेनपुरी डिस्टिक अलेक्टरेट पहुचने ही वाल है सैफे अपने घर से सारे दस बजे रत में चरके अखिलेश यादव नामंकन भरने के लिए निकल चुके थे रस्ते में ही है कॉन्वोई बहुत ही लंबा है और जगा जगा पे हमने ये भी देखा कि उनकी समर्थकों की भीर थी इसलिए जो 40 मिनिट का रस्ता था वो करीबन देर से 2 घंटे लग चुके है कुछ और मिनिट लगेंगे वो पहुच जाएंगे डिस्ट्रिक कलेक्टरेट जहाँ पे वो नामंकन करेंगे इनका पहला विदानसवा चुनाओ है पहली बार अखिलेश यादव विदानसवा चुनाओ लड़ने जा रहा है करल सीट से जहाँ पे 1993 से यहाँ पे समाजवादी पाटी का ही माना जाता है करल असेमली लेकिन 2002 में एक बार बीजेपी ने जीत हासिल की थी इस बार क्या होगा यह देखने में बहुत ही दिल्चस्क होगा क्योंकि पहली बार अखिलेश यादव विदानसवा चुनाओ लरिंगा और कुछी देर में वो डिस्ट्रिक कलेक्टरे जो मेन पूरी में है वो पहुँचने वाले है और वहाँ वो अपना नामंकन भरेंगे कारणल असेंबली से ठीक है श्रिया बना रखिए क्योंकि आप उस कारवां के साथ मौजूद हैं जिसमें अखलेश यादव हैं लगभग कितने देर में यह पूरी प्रक्रिया खत्म हो जाएगी श्रिया देखे सारे दस बज़े वो निकले थे ये आशा तो हमारी थी कि वो बारा बज़े तक पहुँच जाएंगे लेकिन रस्ते में जगा जगा रुखने के कारण वो थुरा विलम हुआ और करीबन पंदरा मिनिट और लगेंगे डिस्रिक केलेक्टरेट पहुचने में अगर हम किलो मीटर और गूगल मैप्स की बात करें लेकिन यहाँ पर देख सकते है कि कारण कैसे बहुत सारे इनके समर्थक आने के कारण भीर भी बहुत ज्यादा है तो इसके कारण जो डीले हो रहा है रस्ते में चलने के लिए थोरा और पंदरा मिनिट शायद लगेंगे लेकिन उसके बाद वो डिस्टिक के लेक्रेट पहुँच जाएंगे मेन पूरी जहां पर नमांकन भरेंगे एक और दिल्चस बात तो यहाँ पर सामने आ रहे है वो ये श्रिया कि अखिलेश यादव के अगेंस्ट बीजेपी से किसको टिकेट दिया जाएगा करहल से क्योंकि सब से आगे तो अपड़ना यादव का नाम चल रहा है लेकिन अगर अपड़ना यादव नहीं तो फिर कौन कि देखिए फिलहाल तो हवा में यही खबर है कि बीजेपी के तरफ से अपड़ना बिश्ट यादव को उतारा जाएगा हाला कि उनकी तरफ से कोई हां या ना दोनो कुछ आया नहीं है लेकिन यह सुनने में जरूर आ रहा है कि अपड़ना बिश्ट यादव ही शायद इस बार लरेंगे बीजेपी से लेकिन क्योंकि बीजेपी ने अब तक जो अपना कैंडिडेट है वो घोशना की नहीं है बीस तारिक फेबरी में तीसरी फेज में यहां चुनाव होने वाले है तो कुछ दिन का और इंतजार है जब बीजेपी से सामने ये लिस्ट अनाउंस हो जाएगी कि कौन अखिलेश के खिलाफ करहल से लरेंगे लेकिन ये जरूर खबर चल रही है कि अपरना बिश्ट यादव ही शायद बीजेपी के तरफ से उतारी अपके अपरास लोटेंगे क्योंकि जब नावंकन होगा उस वक्की तस्वीर है अपने दर्शकों तक पहुंचाएंगे लिकिस बीच जब अकलेश अदव से निकले तो हमारे समवाता उनके साथ थे क्या कुछ का अनून सुनिए समाजवादी पार्टी के राष्टे अध्यक्ष अकलेश अदव करहल से आज अपना विधान सबाक का नामांकन करने जा रहा है अरबारी मौजूद गये ठीक जैन इंटर कॉलेज के सामने वो को इंटर कॉलेज जहां से मुलाइम सिंग्यादव ने अपनी शिक्षा अरजिती उसके बाद में यहां नौकरी की देख सकते हैं आप कि यहां पर करहल किस मोड़ पे किस तरीके से समर्थकों का लोगों का जमावड़ा है और वो यहां पर इस इंतिजार में कब एकलेश शादव आएंगे आपने इतने साहर चुना देखा मुलाःम सिंग छिम्स रहये है ऑज अखलेश जादाव है कित्ना तो में कुछ पथे यहां किए यहां की पहले जो था वो कि जब मिलांज दिए अदफ थे तब करेल में सब कुछ था दिए बिलुक बहुत जाद हमतों से जीदेंगे यहां कोई बिलुकल है नहीं कोई विरोधी नहीं है कोई है करेल में अखर सर्फ ऑखले अदव देख सकते हैं तरीके से अकलीश आदफ सा करहेल के जैनींटर्फ कोलेज के सामने अखिलेश शादव का नेंज की तरफ आप सकते हैं काञ्ने के लिए लका हुआ है अखिलेश शादव तैस समय से अपने आवाज से निकले सैफई से और वहाज से उन्होंने इस काफिले के शुरुआत की और अब यहाँ पर बाहर आ करके समर्थकों से मिले जा रहे हैं उनसे हाथ मिलाएंगे और कोरोना का चुकी प्रोटोकॉल भी है मास लगा रखा है मास ल अबाद की नौकरी यहीं पर उन्होंने की लेकिन अखिलेश शादव ने करहल की सीट को चुना चुनावी मैदान की ताल ठोकने के लिए करहल से कैमरा मैं नीरच के साथ अभिशेक मिश्णा आज तक पंजाब के मुख्यबंती चरंजीत सिंग चन्नी दो सीटों से चुनाव लड़ेंगे कॉंग्रेस से फैसला किया कि वो भधौर चमकौर साहिप से उमिदवार होंगे आज वो भधौर से परचा दाखिल कर रहे हैं चन्नी की दो सीटों पर उमिदवारी से कॉंग्रेस सा वोड बैंक है यही वजय है कि चरंजीत सिंग चन्नी दो जगों से नामांकन दाखिल कर रहे हैं एक सेफ सीट है एक परंपरागत सीट है और दो सीटों पर दाउन लगाया है अनुने सुबीर सिंग बादल ने भी नामांकन भरा है इस वक्त संबोदित करें शुपीर से बादल करें इस वक्त संबोधित करें तो इस वक्त संबोधित करें अजाए आए अज़ा ने वादल नामांकन दाखिल करने के लिए पहुंचे और यह उनके साथ उनकी पत्नी हरस्मरत को और बादल अपने परंपरागत सीट से वो नामांकन दाखिल करते हुए श्रुमणिया काली दल के मुख्य चेहरा आज नामांकन दाखिल करने पहुंचे जलालाबाद से परचा भड़ते हुए और अपसे कुछी पहले की तस्वीरे हैं हम आपको दिखा रहे हैं जब पंजाब में सुबीर सिंग बादल नामांकन दाखिल करने पहुंचे थे आज वो एहम दिन पंजाब के लिए जब दो बड़े चेहरे यहाँ पर नामांकन दाखिल करने वाले हैं सुबीर सिंग बादल दूसरा चरनजी सिंग चन्नी थोड़ी देर में चरनजी सिंग चन्नी का भी नामांकन होगा भदोर सीट से वो परचा भरने वाले हैं ये सेफ सीट उनके लिए मानी जा रही है तो अब दो सीटों से नामांकन दाखिल करेंगे पंजाब के सिंग पंजाब के सिंग पंजाब के संदू मिल सही होगी इस वक्त तमाम जानकारी के साथ जुड़ गई हैं कमलजीत बेहद एम दिन आज दो मुख्य चेहरे नामांकन दाखिल कर रहे हैं एक ने तो कर दिया है दूसरा चन्नी को लेकर ये काफी सप्राइजिंग फैक्टर था दो जगों से वो नामांकन दाखिल कर रहे हैं एक तो परमपरागत सीट है और दूसरी सेफ सीट देखे यहां पर पैंतरा बदलने की कोशिश की जा रही है एक गेम चेंजर बोला जा रहा है ये सेफ सीट नहीं है जहां पर हम खड़े हैं बदोर का जो इलाका है आप मेरे पीछे देख सकते हैं अब गाड़ी आने लग गई हैं हमें बताएगा कि मुख्य मंत्री चरंजी सिंग चन्नी यहां पर पहुंच के उनकी गाड़ी आप सीधा देख सकते हैं आज तक पर पहली तस्वीरे हम दिखा रहे हैं चरंजीत सिंग चन्नी जो की मद्दान जो नॉमिनेशन है वो अपनी फाइल कर रहे हैं आज बड़ा दिन उनके लिए ये सेफ सीट इसलिए नही सिंग चन्नी आपको आज तक पहले दिखाते हुए असर बड़ा दिन है आपके लिए आज बहुत दने बाद आ रहा हूं बात करेंगे सर आकर बात करेंगे खास और पे चरंजीत सिंग चन्नी जो की सीधा अंदर जा रहे हैं चमकोर साहिब से भी वो लड़ रहे हैं लेकिन अब एक अलग सीट से सर एक अलग सीट से लड़ने का क्या बता है तो अब जो उनका लक्षिय है वो यह है कि वो सीधा जाएंगे नॉमिनेशन पेपर फाइल करेंगे आपको आज तक पर सीधे पस्वीरे दिखाते हुए आज एक बड़ा दिन मुख्यमंतरी चेहरा अगर गोशित होते हैं तो यह क्या गेम चेजर बारे जाएगी देख रहे हैं किस तरह से चरंजी सिंग चन्नी अब अंदर जा चुकी हैं आज तक से सीधा बात करते हुए और नॉमिनेशन पेपर हैं वो फाइल कर रहे हैं आज अगर हम बात करें जितने लोग हैं आपको तस्व भदोर का जो इलाका है वो बर्नाला में पढ़ता है मालवा का यह जो इलाका है यह गेम चेंजर माला जाता है एक सो सतरा कॉस्टिवंसी पढ़ती हैं और उसमें उनहतर जो सीध से हैं वो मालवा से हैं और इसलिए कॉंग्रिस की यहां पे सीधी टक कर रहा हम आदी पाटी